किंद्र सरकार द्वारा जार गंड की स्वतंत्र पहंचान पवित्रता और सरक्षण है तू वेस्पिक जेन संगठन द्वारा आज देश ब्यापीस ली सम्मेथ सिखर जी बजाओ आंधूरन के समर्थन में विसाल रहली निकाल कर मानेनी अरष्टपती के नाम लेढ़ा तैसेदार सरीमती बंदनासी को गयापन स्वापा गया जबकि जैन समाज कौन रूप से अहिन सबादी एब मास मद्रा का पुर्जोर रोध करता है किंदू ऐसा होने से यहां की सुरप्चा एब मगोपिन यता कौन रूप से भंग हो जाएगी इसलिए 20 जैन तीर्थ करो और नंत संतों की मोक्षिस्तली स्रीसमे सिकरजी पारशनाथ परवत राज को बिना जैन समाज की सहमती से कोई भी नड़दय ना लिया जाए तदा पारश, नाथ, परवत, राज और मदूबन को मास मदरा विक्री मुक्त पवित्र जैन तीर्थ कर गोसित किया जाए वहीं पांच बिंदुमों पर ग्यापन दिया गया आज सोबैसे ही लेदोरा सकल दिगंबर जैन समाज के लोकों दोरा अपने अपने पृतिष्टान बंद कर के मंदर के बाहर एकत्रित होकर अपने अपने हाथों में केंद्रिस सरकार के बिरोध में नारे लिखी हुई तक्निया लिये हुए थे इवं ब्रोध स्वरूप अपने हाथों में काली पट्टी बांद कर नारे वाजी करते हुए तैसिल कारेले पहुँचे एवं राष्टपती के नाम लेदोरा तैसिल दार को ग्यापन दिया गया ग्यापन देने वालों में स्री नातूराम जैन, मनोष कुमार जैन, बिमल जैन, डॉक्टर रविंद्र जैन, आयुशेक जैन, सतीश कुमार जैन, नरेश कुमार, सुदीप कुमार जैन के अलावा अनेक मैलाएं ग्यापन दिने में शामिट होई लोग इकत्त हो गए, यहाँ तैसिल में किस बात का ग्यापन देने आये हैं? उसकी लिए केंदर सरकार ने एक आदेश निकाला है, जिसमें केंदर सरकार उसे परेट नस्थल धोसित तरने वाली है और अभी विकट दिनों में देखा गया है कि बहाँ पे कई अजैनी लोगों के द्वारा जूते चप्तल पहें के पवित्र तीर्थ सम्मेश सिखर को पहुचा गया है और बहाँ उन लोगों ने आधनेक तरीके से पार्टियां की हैं जिससे भक्ष और अभक्ष के कोई मर्यादा जहां नहीं रखी गई है अता हमारा केंद्र सरकार और जहरखंड सरकार और पार्यावरण बन मंत्रालाई शे निवेदन है कि जैन समाज सुरू से आहिंसक रही है और राच्स तंत्र में भी कभी सम्मेश सिखर के ऊपर कोई आच नहीं आई है राजाओं के समय भी संरक्षण मिला है तो वर्तमान में लोक्तंत्र है अतहां गेंद्र सरकार से लेधोरा से योडी निवज के लिए मुकेज गुप्ता की रिपोर्ट